दोस्तों, कौन इंसान मजबूर नहीं होता? आप मुझे एक बात बताओ, हर इंसान के पास कोई ना कोई मजबूरी होती है। और हम इंडिया जैसी कंट्री में ज़्यादातर लोग लोअर मिडिल क्लास को बिलोंग करते हैं या उससे भी नीचे बिलोंग करते हैं तो सबसे बड़ी कमज़ोरी हमारी होती है पैसा, अर्निंग, अपना livelihood. अब क्या प्रॉब्लम आती है कि लोग इतना डर जाते हैं पैसे के अभाव से, पैसे की कमी से, कि जहाँ वो काम करते हैं ना, वहाँ वो बिल्कुल घुटने टेक देते हैं। उनका जो BOSS होता है, सीनियर होता है, उनको निरंतर जलील करता है, चार गलत बातें सुनाता है, ज़्यादा काम निकलवाता है और वो चुपचाप उस बात को सहते रहते हैं, अंदर ही अंदर घुटते रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो मजबूर है, क्योंकि उनकी ईएमआई जानी है, उनके घर की ग्रॉसरी आनी है, उनके बच्चों की फीस भरी जानी है, इसलिए वो घुट घुट के जीते रहते हैं। अब बहुत लोग इस चीज़ को जस्टिफाई करेंगे कि भैया मजबूर हो तो थोड़ी बहुत डांटे सह लो, थोड़ी बहुत गुस्सा सह लो, थोड़ी बहुत बातें सह लो। लेकिन आज मैं आपको एक प्रैक्टिकल बात बताऊंगा, एक बिल्कुल रियलिस्टिक बात बताऊंगा जो आपके काम आएगी और आपको सच्चाई का आईना दिखाएगी कि ऐसे लोगों के साथ जो मजबूरी में घुटने टेक देते हैं, अपनी SELFESTEEM को जाने देते हैं, कुर्बान कर देते हैं, उनके साथ क्या होता है। दोस्तों, ये जो SELFESTEEM नाम की चीज़ होती है ना, आत्मसम्मान, इसकी जीवन में बहुत महत्वता होती है। जैसे आपने कपड़े पहने हुए हैं ना, जो आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, आपको नंगा होने से पब्लिकली बचा रहे हैं, ये आत्मसम्मान, SELFESTEEM आपको इमोशनली नंगा होने से लोग ताकि आपको एक स्लेव की तरह ना यूज कर पाए, उस चीज से बचाती है। लेकिन हम क्या करते हैं, मजबूरी में सबसे पहले ये SELFESTEEM के कपड़ों को उतार के फेंक देते हैं और लोगों के सामने नंगे हो जाते हैं। तो लोग क्या करेंगे, आपका अब्यूज करेंगे, आपको यूज करेंगे। इंसानों की तो फितरत ही यही होती है, जितना जो दबेगा उतना ही उसको दबाओ। सड़क पे आप चल रहे होगे, आप देखोगे एकदम दो चार सड़क के कुत्ते आ गए, आप पे भौंकना चालू कर दिया। आप मुड़ के पीछे भागोगे उनसे डर के तो वो आपको पीछे चेज करेंगे, लगातार भौंकते रहेंगे, बहुत फास्ट दौड़ेंगे और आपको काट लेंगे। लेकिन वहीं आप अगर मुड़े नहीं और आपने उनकी तरफ दौड़ना चालू कर दिया तो क्या होगा, वो डर के भाग जाएंगे, ऐसे दुम दबा के भागेंगे कि आपकी हंसी छूट जाएगी। तो ये फितरत सिर्फ कुत्तों की नहीं होती, ये इंसानों की भी होती है। जितना जिससे आप दबोगे, कोई आप पे भौंक रहा है, आपको प्रताड़ित कर रहा है, आपको अब्यूज कर रहा है, जितना आप सहोगे मजबूरी में उतना ही वो ज्यादा करेगा, उतना ही उसकी एक्टिविटीज बढ़ती चली जाएंगी। क्यों? उसको पॉजिटिव स्टिमुलस मिल जाएगा, एक पॉजिटिव साइन मिल गया, ये इंसान तो दब रहा है, सारे काम आप ही से निकलवाएगा, सारी फ्रस्ट्रेशन आप ही पे निकालेगा। क्यों? आप दब रहे हो, आप दबते रहोगे, ये इंसान मजबूर है, उसने आइडेंटिफाई कर लिया। आप मुझे एक सिंपल सी बात बताओ, आपने आज दो लोगों से उधारी ले रखी है, एक आपका बहुत ही अच्छा दोस्त है, बहुत ही आपको प्यार करता है और आपकी बातों का बुरा नहीं मानता, और आपको पता है कि अगर आपने उसके पैसे नहीं भी लौटाए तो आपको कुछ नहीं करेगा, माफ कर देगा। और दूसरा इंसान है बहुत ही खुर्राट, बहुत ही डेंजरस इंसान है, आपको पता है कि उसके पैसे नहीं लौटाए तो आपसे मार पिटाई भी कर सकता है, आपको गाली गलौज कर सकता है, पब्लिकली जलील कर सकता है। तो आप किसका पैसा सबसे पहले लौटाओगे? दोस्त का नहीं लौटाओगे। चाहे कितना ही लोग कहते रहे हाँ मैं तो दोस्त का लौटाऊँगा, कोई भी दोस्त का नहीं लौटाएगा। सबसे पहले उस डेंजर, उस डेंजरस आदमी का पैसा लौटाओगे ताकि आपकी जान छूटे। तो यही मेंटेलिटी, यही साइकोलॉजी लोगों पे अप्लाई होती है कि जो भी इंसान वीक होता है, सीधा होता है, अच्छा होता है, उसको ही अब्यूज करते हैं, उसको ही यूज करते हैं। और जितना वो दबेगा, जितना यूज होगा, उतना ही ज्यादा उनकी एक्सपेक्टेशंस बढ़ती चली जाएँगी। आज आपने एक भिखारी को अगर पराठा दान कर दिया तो कल से उसको आपकी रोटी अच्छी नहीं लगेगी, वो आपसे पराठा ही एक्सपेक्ट करेगा और पराठा नहीं दिया तो आपको चार बातें सुना के जाएगा या मन में बददुआएँ देगा। तो SELFESTEEM को प्रोटेक्ट करना आपकी सबसे बड़ी इस दुनिया में जिम्मेदारी है। SELFESTEEM नहीं है तो कुछ भी नहीं है। आज आपका BOSS आपको गाली देता है, आपने वो एक बार गाली सुन ली तो कल आपको चार बार गाली देगा, परसों आठ बार गाली देगा और तरसों धक्के मार के शायद निकाल ही दे, या फिर सालों साल आपको यूज करता रहेगा और आप घुटते रहोगे, दबते रहोगे, उस चंद पैसे के चक्कर में अपना जीवन बर्बाद कर लोगे, नरक बना लोगे। और पता है क्या होता है, जो एम्प्लॉय थोड़ा सा सख्त है, जिसकी SELFESTEEM स्ट्रांग है, जो थोड़ा बहुत BOSS को आँख दिखा सकता है, बदतमीजी करने को नहीं कह रहा, लेकिन अगर BOSS आपसे नाजायज बात बोलता है तो क्लियरली बोल देना, सर मैडम इस तरीके की बात मुझसे प्लीज ना बोलें। या आपसे बहुत नाजायज काम करा रहा है तो बोल देना, सर मेरी लिमिट क्रॉस हो गई, इससे ज़्यादा मैं काम नहीं कर पाऊँगा, अच्छे से नहीं कर पाऊँगा, प्लीज इससे ज़्यादा मुझसे काम मत करवाओ। जहाँ आपने एक बाउंड्री खींच दी अपने चारों तरफ, उस इंसान को पता चल जाएगा कि ये इंसान इस बाउंड्री के बाहर मुझसे नहीं डरेगा। उसके बाद मैं चाहे इसको निकाल दूँ तो ये शांति से चले जाएगा, इसको फर्क नहीं पड़ता, लेकिन वो बाउंड्री क्रॉस नहीं होनी चाहिए। अब ऐसी बात जब आपके BOSS को पता चल जाएगी तो वो आपकी बाउंड्री क्रॉस नहीं करेगा, आपको निकालेगा नहीं, बस उसका ध्यान रखेंगे। फिर वो ऐसा इंसान ढूंढेंगे जिसकी कोई बाउंड्री ना हो, जो कमजोर हो, जो मजबूर हो, और उसको यूज करेंगे, अब्यूज करेंगे, आपको छोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि आपने एक बाउंड्री खींच दी। बाउंड्री खींचना गलत नहीं, और बाउंड्री खींचने से आपको कोई नौकरी से निकालेगा भी नहीं। ध्यान रखना इस बात का। आप सोच रहे हो मैंने बाउंड्री खींच दिया, मैंने पलट के थोड़ा सा जवाब दे दिया, इज्जत से जवाब दो ना, फर्म रहो, थोड़ा सख्त रहो, लेकिन इज्जत से रिस्पेक्टफुली बता दो कि ये मेरी बाउंड्री है, इसको क्रॉस ना करें। अगली बार से वो इंसान जब भी आपसे इंटरेक्ट करेगा, उसके बैक ऑफ माइंड में, सबकॉन्शियस माइंड में आपकी बाउंड्री घूम रही होगी, और इसलिए वो आपसे इज्जत से बात करेगा। और मेरी बात पे विश्वास ना हो रहा हो तो जहाँ भी आप काम कर रहे हो गौर करना, कुछ एक ऐसे एम्प्लॉयज होंगे जो नो नॉनसेंस एम्प्लॉयज होंगे, जो फालतू किसी की बर्दाश्त नहीं करते होंगे, किसी के साथ गलत व्यवहार खुद नहीं करते होंगे और किसी का गलत व्यवहार बर्दाश्त नहीं करते होंगे, किसी का मजाक नहीं उड़ाते होंगे और कोई उनका मजाक उड़ाए बर्दाश्त नहीं करते होंगे। BOSS से भी एक आध बार वो जवाब दे चुके होंगे जब उनके साथ गलत हुआ होगा। ऐसे हर ऑर्गेनाइजेशन में मिल जाएँगे। और ध्यान करना, ऐसे लोगों की ही सबसे ज्यादा इज्जत भी होती है। BOSS को भी पता है कि मैंने इस इंसान को प्रमोशन नहीं दिया तो मुझसे पूछ लेगा क्यों प्रमोशन नहीं दिया, मैंने क्या गलती करी थी। जो मजबूर है उसको तो पाँच दस साल एक ही पोजीशन पर रोक दो, वो तो कुछ बोल ही नहीं पाएगा, बोल भी दिया तो डांट देंगे।
तो इसलिए अपनी SELFESTEEM को प्रोटेक्ट करना, बना के रखना दोस्तों बहुत ही ज़रूरी है। लाइफ में कभी भी SELFESTEEM को मत जाने देना। एक तो ये कारण हो गया और दूसरा कारण ये है कि SELFESTEEM के बिना आदमी या औरत अपनी नज़रों में ही बहुत गिर जाते हैं। एक बार जब आप अपनी नज़रों में गिर गए, सबसे पहले तो आप अपने आप से नफरत करने लगोगे और दूसरे नंबर पे अपनी ज़िंदगी से नफरत करने लगोगे और ये ज़िंदगी एक नरक से बढ़कर कुछ नहीं रह जाएगी। जिसकी SELFESTEEM स्ट्रांग होती है ना, उसकी जेब में चाहे एक भी रुपया ना हो, उस इंसान की सब लोग इज्जत भी करेंगे और वो इंसान हमेशा खुश भी रहेगा, कभी भी अपने बारे में कॉन्शियस या वीक फील नहीं करेगा। उसको पता है पैसा नहीं तो क्या हुआ, कुछ ना कुछ कर ही लूंगा, इज्जत लेकिन सब कुछ है। तो इसलिए दोस्तों इज्जत को हमेशा अपनी प्रोटेक्ट करके चलें। कभी भी लोगों को अपनी बाउंड्री क्रॉस मत करने दें, चाहे वो आपके दोस्त हो, रिश्तेदार हो, माँ बाप हो, BOSS हो, कोलीग्स हो, चाहे कोई भी हो। एक बाउंड्री हमेशा खींच के रखो और वो है आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट की, SELFESTEEM की बाउंड्री।